हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग लिस्ट स्टाइल इमेज देखेंगे। List style image property. In this an image is used as the list item marker. We can set this property to none और web address of an image, या फिर आपके सर्वर में, वेब सर्वर में जो भी लोकेशन में रखा गया है कोई भी इमेज का फाइल, उस इमेज का लोकेशन भी आप पाथ भी दे सकते हैं। ओके, एग्जाम्पल देखें तो UL और UL में मैंने लिखा हुआ है। UL में क्यों लिखा हुआ है, ये अनऑर्डर्ड लिस्ट है इसीलिए, ठीक है। लिस्ट स्टाइल इमेज, और यहाँ आप लिखते हैं URL, और URL के अंदर आप इसको डबल कोट्स के अंदर या फिर सिंगल कोट्स के अंदर भी आप लिख सकते हैं। जो इमेज का नाम है, इमेज फाइल का नाम है, उसको लिखना है प्रॉपर एक्सटेंशन के साथ। जैसे कि यहाँ मैंने .png लिखा है, अगर आपका .jpg है तो .jpg आपको लिखना है, .gif है तो .gif लिखना है, ठीक है। सो चलिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं लाइव। ओके, सो यहाँ मैंने सेट किया हुआ UL में। देखिए CSS क्या होता है, CSS सिर्फ स्टाइल शीट डिफाइन करता है, यानी कि कैसा आपका डॉक्यूमेंट दिखेगा। यहाँ हम लोग लिस्ट क्रिएट नहीं कर रहे, लिस्ट क्रिएट तो HTML के द्वारा ही किया जाएगा, लेकिन वो जो लिस्ट क्रिएट किया जा रहा है वह दिखेगा किस तरीके से, किस तरीके से रिप्रेजेंट होगा, उसको यहाँ स्टाइल दिया जा रहा है CSS के थ्रू। तो यहाँ सिर्फ हम लोग स्टाइल देने का काम करते हैं, लिस्ट पहले से बना हुआ है, जैसे कि आप लोग यहाँ देख पाएंगे कि मैंने एक अनऑर्डर्ड लिस्ट पहले से बनाया हुआ है HTML में। अब मैं यहाँ सिर्फ क्या कर रहा हूँ, इसको स्टाइल दे रहा हूँ कि ये किस तरीके से दिखाई देगा। सबसे पहले इसको हटा लेते हैं, CSS को हटाते हैं, सेव करते हैं और इसको रन करके देखते हैं कि ये कैसे दिखता है हमें बिना विदाउट CSS। इसको थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ। अभी इस तरीके से आपको बाय डिफ़ॉल्ट ये दिखाई दे रहा है विदाउट CSS। हमने इसमें कोई भी स्टाइल अप्लाई नहीं किया, ये बाय डिफ़ॉल्ट दिखाई देता है इस तरीके से, सर्कल रहता है और आपको ये अनऑर्डर्ड लिस्ट बुलेट के साथ। अब इसी में अगर आप CSS को अप्लाई करते हैं, CSS के कौन से प्रॉपर्टी को अप्लाई कर रहे हैं हम लोग, CSS के हम लोग लिस्ट प्रॉपर्टी में एक है हमारा लिस्ट स्टाइल इमेज, इसको अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको मैंने अप्लाई किया, इसको मैं हम लोग कंट्रोल एस करके सेव करते हैं, then इसको रिफ्रेश करते हैं इस पेज को। अगर रिफ्रेश करें तो आप यहाँ देखेंगे, सॉरी रिफ्रेश करें तो आप यहाँ देखेंगे कि ये जो बुक है, मतलब जो बुक जो इमेज दिया गया था वो यहाँ आ जाता है स्टाइल को। इसको अगर जूम थोड़ा सा हटाएं तो ये अच्छे तरीके से आपको 100 में दिखाई देगा। इस तरीके से ओरिजिनल व्यू इसका है, ठीक है। अब कुछ चीज़ें यहाँ समझ लीजिए।
वो क्या है कि यहाँ URL आपको लिखना है और यहाँ आपको, यहाँ देखिए यहाँ मैंने क्या किया, यहाँ जो यहाँ लिखा सिर्फ book.png, तो book.png लिखने से आपका काम नहीं होगा, ये फाइल आपके लोकेशन में सेव होना चाहिए। मेरे केस में जहाँ मैंने ये HTML का फाइल सेव किया है वहीं पर मैंने ये इमेज भी रखा हुआ है, इसीलिए मैंने सिर्फ इमेज का नाम लिखा है और ये ऑटोमेटिक उसको ले ले रहा है। लेकिन अगर आप इमेज को कहीं और रखते हैं और इस HTML को कहीं और सेव कर दें तो जहाँ भी आपने इस इमेज को रखा है उसका पूरा पाथ यहाँ आपको देना पड़ेगा डबल कोट्स के अंदर, ठीक है। जैसे कि अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ मैंने सेव किया हुआ है list style image, और यहीं मैंने मेरा बुक का जो PNG file है वह यहाँ है, ठीक है। तो सेम लोकेशन पर दोनों है, इसलिए सिर्फ मैंने नाम लिखा है तो ये आ गया व्यू इसका। लेकिन अगर किसी और जगह पर होता तो पूरा पाथ हमें लिखना पड़ता। अब यहीं पर आप यहाँ आप इसका एक सेट कर सकते हैं नन, ठीक है। तो नन से क्या होता है कि कोई भी इमेज है या फिर कोई भी अगर स्टाइल दिया गया तो वो हट जाएगा, नन हो जाएगा इमेज के लिए, इस प्रॉपर्टी के लिए, ठीक है। उसी तरीके से आप वेब एड्रेस भी दे सकते हैं। अगर कोई वेब एड्रेस पर कोई लिंक पर आपका इमेज है तो डायरेक्ट आप उस लिंक को पेस्ट कर दीजिए, बट उसको आप लोकली मतलब विदाउट इंटरनेट आप अपने लोकल सर्वर में चेक करेंगे तो वो शो नहीं होगा, because वो एक प्रॉपर लिंक है वेब का, तो उस पर जब तक वो रिक्वेस्ट नहीं जाएगा तब तक वो इमेज शो नहीं होगा। तो उसके लिए आपको प्रॉपर इंटरनेट चाहिए होगा कनेक्शन। ओके, सो इस तरीके से लिस्ट स्टाइल इमेज होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आएगा। Thanks for watching.